सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और ये है Nothing Phone 1। और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Nothing Phone 1 में dual apps या app lock app hide का फीचर आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं। Because directly आपको Nothing Phone 1 में जो है ना app lock या app hide का फीचर नहीं मिलता है, बट MultiUser का आपको फीचर मिलता है जिससे आप अलग-अलग यूजर स्पेस क्रिएट कर सकते हैं और उस अलग-अलग यूजर स्पेस में आप सेपरेट ऐप यूज कर सकते हैं और उसी तरीके से आप dual apps का फीचर जो है वो इनडायरेक्टली इसमें यूज कर पाएंगे। साथ ही अगर आपका कुछ पर्सनल ऐप है जिसको आप चाहते हैं कि वो आपके डिफॉल्ट स्पेस में शो ना करे या फिर उस ऐप को आप लॉक करना चाहते हैं, मतलब कि app lock या app hide का फीचर आप यूज करना चाहते हैं, तो MultiUser feature का यूज करके आप app lock या app hide वाला फीचर भी इनडायरेक्टली यूज कर सकते हैं। किस तरीके से MultiUser feature को सेटअप करना है Nothing Phone 1 में और app lock, app hide या dual apps का फीचर कैसे यूज करना है वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। स्टार्ट करते हैं। Nothing Phone 1 में MultiUser feature को सेटअप करने के लिए, यूज करने के लिए जो है ना सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आपको नीचे सिस्टम सेटिंग में जाना है, MultiUser पे टैप करना है एंड यूज मल्टीपल यूजर को इनेबल करना है। मल्टीपल यूजर फीचर इनेबल करते ही जो है ना आपका मेन अकाउंट शो करने लगेगा। गेस्ट यूजर अकाउंट जो है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाता है। इसके अलावा अगर आप कोई पर्सनल स्पेस या पर्सनल यूजर अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं जिसका यूज करके आप dual apps या फिर app hide या app lock feature को यूज करें, तो उसके लिए यहाँ पे आपको ऐड यूजर के ऊपर टैप करना है, ओके के ऊपर टैप करना है। सो यहाँ पे जो हम नया यूजर स्पेस क्रिएट कर रहे हैं उसका नेम हम यहाँ पे एंटर कर दिए हैं, ओके के ऊपर हम यहाँ पे टैप कर देते हैं। सो जैसे ही आप नया यूजर स्पेस क्रिएट करते हैं, तीन ऑप्शन आपको शो करेगा। स्विच टू पर्सनल, मतलब जो नया यूजर अकाउंट आप क्रिएट किए हैं उसके ऊपर अगर आपको स्विच करना है तो जस्ट इसके ऊपर आप टैप करके स्विच कर सकते हैं। उस नए यूजर अकाउंट के लिए आपको फोन कॉल और एसएमएस को इनेबल करना है, तो इस टॉगल स्विच को यहां से आपको इनेबल करके ओके के ऊपर टैप करना है। और जो नया यूजर स्पेस या अकाउंट आप क्रिएट किए उसको डिलीट करना है तो आप यहां से डिलीट कर सकते हैं। अब यहां से अगर हम बैक आते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे फोन में अब तीन अकाउंट है। ये मेरा मेन अकाउंट है, ये मेरा पर्सनल अकाउंट है जो अभी तक सेटअप नहीं है, और ये गेस्ट अकाउंट है। अब अगर हमको पर्सनल अकाउंट को यूज करना है तो जस्ट हम यहाँ पे टैप करेंगे एंड यहाँ से भी हम स्विच कर सकते हैं पर्सनल अकाउंट पे, या फिर आपको कंट्रोल सेंटर में भी जो है ना एक यहाँ पे स्विच ऐड हो जाएगा। जैसे आप मल्टीपल यूजर फीचर को इनेबल करते हैं, इसके ऊपर टैप करेंगे तो जितना भी अकाउंट आपके फोन में वो सारा यहाँ पे शो करने लगेगा। अब हमको पर्सनल अकाउंट को अगर यूज करना है, उसको सेटअप करना है, जस्ट इसके ऊपर हमको टैप करना है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्विच टू पर्सनल हो रहा है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा फोन जो है ना वो पर्सनल अकाउंट पे स्विच कर गया है, जो कि फिलहाल अनलॉक्ड है क्योंकि इसमें हम कोई भी पासवर्ड जो है वो सेट नहीं किए हैं। जब भी आप मल्टीपल यूजर फीचर का यूज करके नया यूजर अकाउंट या यूजर स्पेस क्रिएट करते हैं ना, तो सेम जैसे आप नए फोन को सेटअप करते हैं ना वैसा ही पेजेस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर टैप कर देना है। उसके बाद आपको अपने फोन को वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। अगर वाईफाई नहीं है तो यहाँ पे आप यूज मोबाइल नेटवर्क के थ्रू भी सेटअप कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे यूज मोबाइल नेटवर्क ही कर लेते हैं, प्रोसीड पे टैप कर देते हैं। अब जैसा कि हम आपको बताया बिल्कुल नए फोन के जैसे आपको इसको सेटअप करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपको अपने ईमेल अकाउंट से जो है ना इसमें लॉगिन कर लेना है।
अब अगर एक ही फोन है, दो यूजर हैं, तो दोनों यूजर जो है ना अपने अपने ईमेल एड्रेस से दो अलग-अलग अकाउंट में साइन इन कर सकते हैं। बट अगर एक फोन का एक ही यूजर है, उसको dual apps, app lock, app hide का फीचर यूज करना है, आपके पास एक ही ईमेल एड्रेस है, तो जिस ईमेल एड्रेस से आप अपने मेन अकाउंट में साइन इन किए हैं ना, उसी ईमेल एड्रेस से आपको यहाँ पे भी साइन इन कर लेना है। या फिर अगर आप ये साइन इन वाला स्टेप स्किप करना चाहें तो यहाँ पे आपको स्किप का भी ऑप्शन मिलता है। बट अगर आप स्किप कर देंगे ना तो इस नए यूजर स्पेस में प्ले स्टोर से फिर कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड एंड इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। तो हम रेकमेंड करेंगे कि आप अपने जीमेल अकाउंट से यहाँ पे साइन इन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको चूज कर लेना है कि ये जो यूजर अकाउंट या स्पेस आप क्रिएट किए हैं ये यूज कौन करेगा। अगर आप खुद यूज करेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, अगर आपकी फैमिली का कोई और मेंबर यूज करेगा तो आप सेकंड ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। हम खुद यूज करेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके हम नेक्स्ट पे टैप करते हैं। उसके बाद आपको गूगल अकाउंट से रिलेटेड कुछ privacy policies, terms and condition वाला पेज देखने के लिए मिलेगा, जिसको आपको सिंपली एक्सेप्ट कर लेना है। फिर आपको इस नए यूजर अकाउंट या स्पेस के लिए जो है ना एक पिन जो है वो सेटअप कर लेना है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आपको पिन का ऑप्शन शो कर रहा है, बट स्क्रीन लॉक ऑप्शन में आपके पास पैटर्न, पिन, पासवर्ड सारा ऑप्शन है, तो जो भी आपको सेट करना हो वो आप सेट कर सकते हैं। अब इस नए यूजर स्पेस के लिए जो है ना हम एक नया पिन जो है वो सेट कर देते हैं। अब ये जो नया यूजर स्पेस है इसके लिए आप फिंगरप्रिंट भी अपना इनरोल कर सकते हैं। सेटअप के ऊपर हम टैप करते हैं एंड यहाँ पे हम नया फिंगरप्रिंट जो है वो ऐड कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे डन के ऊपर टैप कर देते हैं एंड फिर गूगल असिस्टेंट वाला कुछ सेटिंग्स देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको मोर I agree के ऊपर टैप कर देना है। उसके बाद अगर आपको फॉन्ट साइज यहाँ से चेंज करना है तो वो आप चेंज कर सकते हैं, या फिर एडिशनल ऐप्स जो इंस्टॉल होगा उसमें अगर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे फिनिश फॉर now पे टैप कर देते हैं एंड यहाँ पे जो है ना मेरा नया यूजर स्पेस या यूजर अकाउंट जो है वो क्रिएट हो गया, आप देख सकते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी जो है ना हम पर्सनल यूजर स्पेस या यूजर अकाउंट जो क्रिएट किए थे उसमें है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल जो stock application Nothing Phone 1 में न्यू देखने के लिए मिलता है, बस वही स्टॉक एप्लीकेशन जो है ना यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल रहा है। अब किसी एप्लीकेशन को एज ए dual apps अगर हमको यूज करना है तो यहाँ पे प्ले स्टोर से जाके उस एप्लीकेशन को हमको इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि व्हाट्सएप जो है हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो अभी जो पर्सनल यूजर स्पेस है ना इसमें कुछ ऐप्स हम इंस्टॉल किए हैं, जैसे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम या Twitter, और इन्हीं की मदद से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे किस तरीके से आप dual app, app hide या App Lock का फीचर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन है ये बिल्कुल नया एप्लीकेशन है, जबकि यहीं पे अगर हम स्विच करते हैं वापस से अपने मेन अकाउंट पुष्कर में, और स्विचिंग का जो टाइम है ना वो भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही मार्जिनल है। और यहाँ पे अनलॉक करने के लिए हम अपने फिंगरप्रिंट का यूज़ करते हैं। और यहाँ पे ये मेरे मेन अकाउंट का व्हाट्सएप है जो कि कुछ इस तरीके से सेटअप ऑलरेडी किया हुआ है। अगर हम व्हाट्सएप को as a dual app use करना चाहते हैं, मतलब कि अपने दूसरे नंबर से भी Nothing Phone 1 में व्हाट्सएप यूज़ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे जो है ना हमको स्विच करना पड़ेगा अपने पर्सनल यूजर स्पेस में, या कोई भी नया स्पेस जो हम क्रिएट करेंगे उसमें हमको इस तरीके से फिंगरप्रिंट के थ्रू जो भी पिन पैटर्न पासवर्ड आप सेट करेंगे उसके थ्रू आप लॉगिन कर लेंगे। एंड यहाँ पे ये जो व्हाट्सएप है ये बिल्कुल नया है और हम अपने नए फ़ोन नंबर से यहाँ पे व्हाट्सएप अकाउंट सेटअप कर सकते हैं और इस तरीके से हम Nothing Phone 1 में dual apps वाला फीचर यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें App Lock या App Hide वाला फीचर आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ये सोशल मीडिया एप्लीकेशन हम अपने इस दूसरे यूजर स्पेस में इंस्टॉल किए हुए हैं जो कि पर्सनल के नाम से हम यहाँ पे सेटअप किए हुए हैं। अब अगर हम अपने मेन अकाउंट में जाते हैं एंड यहाँ पे अगर हम लॉगिन करते हैं, उसके बाद अगर हम यहाँ से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को डिलीट कर देते हैं या अनइंस्टॉल कर देते हैं, Twitter एप्लीकेशन को यहाँ से अगर हम अनइंस्टॉल कर देते हैं, तो अब ये जो इंस्टाग्राम और Twitter है ना, ये मेरे मेन यूज़र स्पेस में शो नहीं करेगा। मतलब एक तरीके से ये मेरे डिफ़ॉल्ट अकाउंट से हाइड हो चुका है। और अगर हम App Lock का बात करें तो डायरेक्टली आप ऐप तो लॉक नहीं कर सकते हैं, बट अगर अभी किसी को मेरा इंस्टाग्राम या Twitter को एक्सेस करना होगा तो सबसे पहले तो उसको जो है ना मेरे पर्सनल स्पेस में जाना पड़ेगा। और पर्सनल स्पेस में जाने के बाद भी जो है ना हमको यहाँ पे पिन पैटर्न पासवर्ड, जो नया फिंगरप्रिंट है वो एंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे नया फिंगरप्रिंट एंटर करेंगे तभी जो है ना कोई मेरा इंस्टाग्राम या Twitter या कोई भी और एप्लीकेशन जो आप app hide किए हैं या जिस ऐप को आप लॉक करना चाहते हैं उसको आप एक नए यूजर स्पेस में इस तरीके से रख के इन features को इनडायरेक्टली यूज कर सकते हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि Nothing Phone 1 में किस तरीके से मल्टीपल यूजर वाला जो फीचर है ना, इसको यूज करके आप dual apps, app lock या app hide जैसा फीचर यूज कर सकते हैं। अगर आपको किसी यूजर स्पेस को डिलीट करना है उसके लिए वापस से आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में यहाँ पे आपको सिस्टम सेटिंग में मल्टीपल यूजर पे टैप करना है। जिस भी यूजर स्पेस को आपको डिलीट करना है, जैसे पर्सनल को अगर हमको डिलीट करना है इसके ऊपर टैप करके यहाँ से हम इस यूजर स्पेस को डिलीट कर सकते हैं। कौन सा यूजर स्पेस कितना स्टोरेज स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, अगर आपको वो देखना है उसके लिए आपको सेटिंग में स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में अगर आप सबसे नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि पर्सनल यूजर स्पेस जो है या अदर जो भी यूजर रहेगा ना वो कितना स्टोरेज स्पेस ऑक्यूपाई करके रखा है। सो फ्रेंड्स, यही था Nothing Phone 1 का मल्टीपल यूजर वाला फीचर। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। Nothing Phone 1 के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।